अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल. आज हम बनाएँगे झारखंड का famous चाट मसाला जो खाने में एकदम चटाकेदार और मज़ेदार होता है। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं बनाने के लिए। 250 ग्राम हमने मटर ले लिए थे सूखे वाले जो पीले होते हैं, तो उसे हमने ओवरनाइट भिगा कर रखे थे। तो अच्छे से हमने धो लिया है और इसमें दो दो आलू हमने, दो आलू भी हमने कट करके डाल दिए हैं। तो प्रेशर कुकर में डाल देते हैं मटर और आलू को। अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, एक चुटकी haldi powder और अच्छे से मिक्स कर देते हैं। ढक्कन से कवर कर देते हैं हम इसे और इसे रख देते हैं गैस पे पाँच से छः सीटी आने तक। गैस पे हमने रख दिए हैं तो वेट करते हैं पाँच से छः सीटी आने तक। मसाला तैयार कर लेते हैं चटाकेदार। एक चम्मच जीरा, डेढ़ चम्मच अक्खा धनिया, चार से पाँच सूखा Lal mirch, तीखा आपके ऊपर है, कम ज़्यादा कर सकते हो। इसे हल्का पंद्रह से बीस सेकेंड तक हम इसे खुशबू आने तक इसे हम सेक लेते हैं। जब अच्छी फ्लेवर आ जाएगी तो हम गैस को बंद कर देंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे। पाँच से छः सीटी आ चुके हैं, हम ढक्कन खोल कर देख लेते हैं। तो अच्छे तरीके से हमारे आलू और मटर गल चुके हैं। आलू को हम थोड़ा सा मैश कर देते हैं, ज़्यादा मैश नहीं करेंगे, हल्का दरदरा रहे इस तरह हम आलू को अच्छे से मैश कर देते हैं। तो फटाफट से मैश कर लेते हैं। आलू अच्छे तरीके से मैश हो चुका है। अब चलते हैं तड़का लगा लेते हैं। पैन में डालेंगे एक चम्मच तेल, तीन चार हरी मिर्च बारीक काट कर तीखा आपके ऊपर है, दो टमाटर बारीक काट कर डाल देते हैं और एक मिनट तक इसे हम सोटे करेंगे। एक मिनट हो चुका है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे उबला हुआ मटर। टमाटर को हमें ज़्यादा गलाना नहीं है, बस इसी तरह हमें रखना है। तो डाल देते हैं इसमें मटर उबला हुआ। जो मसाला ग्राइंड करके हम रखें तो वो दो चम्मच हम डालेंगे, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। अब इसमें हम डालेंगे इमली का पानी। पानी पूरी वाला पानी है, इससे बहुत अच्छा खट्टापन आ जाएगा, नींबू डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर पानी पूरी तो सभी को बनाना आता है तो अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं। अगर पानी पूरी घर पर ना बनाओ तो मार्केट से भी लाकर आप इसमें डाल सकते हैं, अगर वो नहीं तो नींबू डालकर आप खा सकते हो। अब इसे हम एक से दो मिनट तक पका लेते हैं। तैयार हो गया। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। थोड़ा सा डालेंगे प्याज, थोड़ा सा टमाटर, थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा हम डालेंगे चाट मसाला जो हमने बनाया है वो, और थोड़ी सी डालेंगे सेव। तो तैयार हो गया हमारा चना चाट मसाला। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करें। मुझे उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी।